हेलो, कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और आज मैं ये बहुत ही आसान सी रेसिपी लेकर आई हूँ। और अगर ये रेसिपी पसंद आएगी तो वीडियो को लाइक कर देना और अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और कमेंट करके बताना कि सिंपल सी रेसिपी कैसी बनी है और कैसी लगी है। तो चलिए अब सबसे पहले आलू को मैं काट लेती हूँ और ये छिलके वाले आलू बनाऊँगी। और इसमें मैंने एक कटोरी मटर छील ली है, उसको भी साथ में इसी में ऐड करूँगी। और ये देखिए आलू को मैंने काट लिए हैं और उसके बाद तीन से चार पानी के करीब मैंने इसको रगड़ रगड़ के धुला है, क्योंकि ये आलू बहुत अच्छे से धुलने पड़ते हैं, क्योंकि इनके छिलके तो उतारने नहीं रहते हैं तो इसलिए ये बहुत अच्छे से धुलने रहते हैं। तो उसके बाद ये देखिए तेल गरम हो गया है तो उसमें हरी मिर्च और लहसुन को मैंने काट लिया है, क्योंकि इसमें कटे हुए लहसुन और हरी मिर्च अच्छे लगते हैं। तो उसमें साबुत धनिया मैंने डाल दी है क्रश करके और आधा चम्मच इसमें जीरा ऐड किया है। उसके बाद ये कटा हुआ एक प्याज। तो इन सभी चीज़ों को अच्छे से भून लेती हूँ। ये देखिए कलर चेंज हो गया है प्याज का और उसके बाद आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर ऐड किया है और एक चौथाई चम्मच इसमें काली मिर्च और आधा चम्मच इसमें जीरा पाउडर। बस इतने ही मसालों में मैं सब्ज़ी बनाऊँगी, क्योंकि ज़्यादा मसाले नहीं ऐड करूँगी। ये सब्ज़ी ऐसे बहुत कम मसालों में बनाओ तो बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद ये मटर ऐड कर दिया है और ये जो सब्ज़ी बनती है, बाकी की सब्जियों से ये सब्ज़ी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है और मेरे यहाँ तो ये लगभग बनती रहती है। और उसके बाद मटर के साथ इसमें स्वाद के अनुसार नमक ऐड कर दिया है। नमक को मटर के साथ मिक्स कर देते हैं। और अगर मटर नहीं है तब भी ये सब्ज़ी बहुत स्वादिष्ट बनती है, क्योंकि ये कम मसालों में सब्ज़ी तैयार होती है तो इसलिए ये मुझे तो बहुत पसंद है। और जो लोग गांव से जुड़े हैं, जिनके यहाँ आलू बोए जाते हैं, उनको ये सब्ज़ी का टेस्ट पता होगा और ये वैसे बहुत अच्छी लगती है। तो इसके बाद ये एक चम्मच इसमें कसूरी मेथी ऐड कर दी है, क्योंकि कसूरी मेथी से इस सब्ज़ी में फ्लेवर बहुत अच्छा आता है। तो कसूरी मेथी अगर बनाएँ तो ज़रूर डालें। तो ये देखिए इसको अच्छे से मिक्स करके इसको ढक देती हूँ और बिना पानी के सब्ज़ी पकाऊंगी, क्योंकि इसमें पानी नहीं ऐड करूँगी। और ये जब बिना पानी के सब्ज़ी बनती है तब बहुत अच्छी लगती है। उसके बाद एक लहसुन का पेड़ था तो उसकी पत्तियाँ मैंने इसी में ऐड कर दी हैं। लहसुन पहले ऐड कर दिया था, पत्तियाँ रख ली थी तो उसको पचास परसेंट आलू पकने के बाद ऐड किया है। और ये छोटे छोटे आलू हैं, इतने छोटे हैं कि ये छीलते भी नहीं बनते हैं, तो इसलिए इसी तरह से ये सब्ज़ी बन जाती है। तो ये देखिए सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है और ये पक गए हैं, बहुत अच्छे से पके हुए हैं। तो इनको अब मैं दो से तीन मिनट और खुला पका लेती हूँ, क्योंकि जो थोड़ी सी नमी रह गई है वो भी अच्छे से निकल जाएगी। तो ये बहुत स्वादिष्ट सब्ज़ी बनेगी। तो ये देखिए तो लगभग इसको पकने में 10 से 12 मिनट लगे हैं, क्योंकि धीमी आंच में पकाई है और पानी नहीं ऐड किया था, इसलिए ज़्यादा टाइम लग गया है पकने में। तो सबसे पहले मैं रूही को खाना दे देती हूँ, क्योंकि उसको बहुत ज़ोरों की नींद आ रही थी। और आप लोगों को तो मैंने बाद में दिया है, क्योंकि मेरी बेटी को बहुत ज़ोरों की नींद आ रही थी, तो इसलिए मैंने वो पहले उसे खाना दे दिया है, नहीं तो फिर बिना खाए सो जाती तो फिर मुझे बहुत बुरा लगता। और जो लोग ये सब्ज़ी इस तरह से नहीं बनाते हैं, एक बार बना के खाइएगा ज़रूर, बहुत अच्छी लगेगी। और मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।